Hello my dear students welcome to VIDYA English classes. तो आज के इस लेसन में हम बात करेंगे जब हम किसी के साथ किसी के पॉइंट ऑफ व्यू या किसी ने जो हमें इंफॉर्मेशन दी है जब हम उसके साथ सहमत नहीं होते हैं तब हम क्या क्या बोलते हैं। सो, जिसे हम नेगेटिव एटीट्यूड इन कॉन्वर्सेशन के अंडर रखेंगे। मीन्स हमारे टॉपिक का नाम है नेगेटिव एटीट्यूड इन कॉन्वर्सेशन। इसके अंडर जो सब टॉपिक है वो है हमारा जब हम किसी द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन या उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सहमत नहीं होते हैं, डिसएग्री होते हैं, तब हम क्या क्या बोल सकते हैं। तो ये मैं आपको अलग अलग वे में बताऊंगा कि आप कैसे इंग्लिश में अलग अलग सेंटेंस यूज कर सकते हैं, जिनका मतलब यही होगा कि आप उसकी दी गई इंफॉर्मेशन से या उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू है, व्यू पॉइंट है, उससे आप सहमत नहीं है। ठीक है, मेरे साथ बने रहिए, कोई भी सेंटेंस ऐसा ना रहे जो आप मिस कर दें, इसलिए इस वीडियो को आपने अंत तक देखना है। और हाँ, वीडियो देखने के बाद अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप बेझिझक होकर विदाउट एनी हेजिटेशन आप हमसे पूछ सकते हैं। सो, सबसे पहला जो वर्ड है जब हम बोलेंगे, जब हम किसी के साथ उसी की इंफॉर्मेशन या उसके पॉइंट ऑफ व्यू के साथ सहमत नहीं है तो हम सबसे पहले क्या बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं दैट्स नॉट एंटायरली ट्रू, कि जो आपने बोला है वो पूरी तरह सच नहीं है। एंटायरली मीन्स पूरी तरह। इसकी जगह पर अगर हम कंप्लीटली यूज करें, एंटायरली की जगह पर कंप्लीटली यूज करें तो लगेगा तो वो ठीक, बट ये परफेक्ट है। Means that's not entirely true, भी जो तुमने कहा है बिल्कुल सही नहीं है। उसके बाद next sentence not always, means ठीक है जो तुमने बोला है ठीक हो सकता है बट हमेशा नहीं होता ये, सो इसीलिए हम इसकी जगह पर यूज कर सकते हैं नॉट ऑलवेज। उसके बाद नॉट एनी मोर, नहीं अभी और नहीं। नॉट एनी मोर का मतलब होता है नहीं अब ज़्यादा नहीं होता, अभी और नहीं होता मीन्स। तो मैं आपको एक और बता दूं, लास्ट वीडियो में एक पर्सन के का क्वेश्चन था कि सर हम इनमें से कौन सा सेंटेंस याद करें, मीन्स हम तो कंफ्यूज हो गए कि हम कौन सा सेंटेंस याद करें। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको बहुत से ऑप्शन देता हूँ, मीन्स ये आप इस सिचुएशन में अगर हो तो आप ये भी बोल सकते हैं, ये भी बोल सकते हैं। और हाँ, आपने क्या करना है, दिए गए सारे के सारे ऑप्शन में से चूज कर लेने हैं कि आपने ये एक सेंटेंस याद करना है, दो करने हैं, चार करने हैं या पांच करने हैं या कितने करने हैं। मीन्स मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप चार से पांच सेंटेंस याद करने हैं जिनका मतलब आप एक दूसरे की जगह पर यूज कर सकते हैं। मीन्स कोई भी सिचुएशन हो तो आप उन सेंटेंसेस को यूज कर सकते हैं। जैसे आज की हमारी सिचुएशन है जब हम किसी के पॉइंट ऑफ व्यू या इंफॉर्मेशन से सहमत नहीं है तो हम क्या क्या बोल सकते हैं। तीन सेंटेंस मैंने आपको बता दिए। अगर आपको लगता है कि जो आगे सेंटेंसेस आए हैं इनसे वो वाले बेटर है तो आपने उनके चूज करना है। या आप सारे के सारे ऑप्शन में से दो तीन सेंटेंसेस जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेंटेंस को सिलेक्ट कर लेना है कि अगर आपको ऐसी कोई सिचुएशन आए जिसमें आप उस पर्सन के साथ सहमत नहीं है तो आप क्या क्या सेंटेंस यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो आपने चार या पाँच सेंटेंस याद कर लेनी है। उसके बाद है हमारा next sentence, that's not the way I heard it. That's not the way I heard it, ये ऐसा नहीं है जैसा मैंने सुना था। मीन्स तुम जो बता रहे हो वो तो कुछ और है। Whatever you are telling is not the way I heard it. जब हम किसी को बोलते हैं कि तुमने जो बता रहे, जो तुम जो हमें बता रहे हो या तुमने जो बताया वो तो ऐसा नहीं है जैसा मैंने सुना है, मीन्स मैं तुम्हारे साथ सहमत नहीं हूँ, तभी आप बोलोगे that's not the way I heard it. Means जैसे तुम बता रहे हो वैसे तो नहीं मैंने सुना, जब मुझे जहाँ तक मालूम है, जैसे बोलते हैं ना जहाँ तक मुझे मालूम है ये ऐसा नहीं है। उसकी जगह उसके बाद कौन सा हमारे पास ऑप्शन है, दैट्स नॉट राइट। ये तो हम अक्सर ही यूज करते हैं, बड़ा सिंपल सा सेंटेंस है, दैट्स नॉट राइट, ये सही नहीं है। दैट्स नॉट ट्रू, ये भी बड़ा सिंपल सा है, दैट्स नॉट ट्रू। उसके बाद on the contrary, on the contrary तब हम बोलते हैं जब जो दी गई सिचुएशन है हम उसके ओपोजिट कुछ बोलते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, you are telling that Matthew is the one who has committed this error. तुम बता रहे हो कि मैथ्यू है जिसने ये गलती की है, but on the contrary I think, but on the contrary I think it's Tom, पर मुझे लगता है कि ये टॉम है। सो, जब आप किसी पर्सन द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन या स्टेटमेंट के उल्ट कुछ बोलते हो और उससे डिसएग्री करते हो भी नहीं नहीं ये गल, ये सही नहीं है, ये है सही एक्चुअल में, तो तुमने बताया कि मैथ्यू है जिसने ये गलती की है पर मुझे लगता है ये टॉम ने की है। सो, तब हम ऑन द कॉन्ट्रेरी यूज करते हैं, ठीक है। आई बात समझ में? नेक्स्ट सेंटेंस हमारा है I I can't accept that, मैं ये विश्वास नहीं कर सकता, मैं ये स्वीकार नहीं कर सकता कि ये भी हो सकता है यार। I can't accept that, I can't accept that, मैं ये स्वीकार नहीं कर सकता कि ये चीज़ हो सकती है। जैसे as you told me that Matthew was the one who committed the error but I can't accept that, तुमने बताया कि मैथ्यू ने गलती किया बट मैं, मुझे नहीं लगता ये ठीक है, मैं इस चीज़ को स्वीकार नहीं करता मैं। उसके बाद you have got that wrong, means तुम गलती कर रहे हो, जो तुमने जो बताया वो गलत है, you have got that wrong. आई बात समझ में? You have got that wrong. ये वाली जो सेंटेंसेस है ना, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप यूपीएससी, आईएएस की तैयारी कर रहे हो या आप आईएल्ट्स, पीटीई, टॉफल की तैयारी कर रहे हो, तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप मन ही मन मुझे बहुत सा थैंक्स कह रहे होगे। पर थैंक्स कोई बात नहीं, मुझे आपसे सिर्फ एक या दो चीज़ें ही चाहिए। वो क्या है? एक तो जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो उसे अपने आप तक ना रहे, और वो इस वीडियो को, इस चैनल को अपने सभी उन भाईजनों, अपने सभी दोस्तों या जिनका आप ख्याल रखते हो, जिनसे आप प्यार करते हो, उनके साथ शेयर करेंगे। एक तो ये मैं चाहता हूँ आप उनसे शेयर करें, और हाँ आप उनसे बार-बार कहें कि वो भी आगे इस चैनल को सब्सक्राइब करवाएं, और खुद तो करें ही करें, आगे भी करवाएं। और इस वीडियो को देखने के बाद अपनी जो फीडबैक है कमेंट के ज़रिए आपने ज़रूर देनी, क्योंकि आपके फीडबैक के बाद ही मुझे मालूम पड़ता है कि आपको क्या बताने की ज़रा ज़रूरत है या आपको क्या मुझे और बताना है। जैसे कि मैंने अभी आपसे बात शेयर की थी कि एक स्टूडेंट का मैसेज आया था, एक पर्सन का मैसेज आया था कि हमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हुई कि हम कितने सेंटेंसेस याद करें। तो मैं बार-बार आपको बता रहा हूँ कि इनमें से आपने चार या पांच सेंटेंसेस को लर्न कर लेना है और उनको ही ऐसी सिचुएशन में यूज़ करना है। सिचुएशन कौन सी दी गई है इस वीडियो में? जब हम किसी की बात के साथ, किसी द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन या किसी द्वारा दी गई स्टेटमेंट के साथ अग्री नहीं करते, मीन्स हम उसके साथ सहमत नहीं होते, तो हम क्या-क्या बोल सकते हैं। ठीक है, ये बात समझ में? सो इस वीडियो को देखने के बाद इस कमेंट जरूर करना है, लाइक करनी है वीडियो को, और हाँ शेयर करना नहीं भूलना है। और अपने सभी दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों के फ़ोन पकड़ पकड़ कर उन, उनको बार-बार कहना है कि इस वीडियो को देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है, भूलना नहीं इस बात को। उसके बाद है हमारा sentence you have got it all wrong, means पूरी तरह तुम गलती कर रहे हो, मीन्स जो तुमने बोला पूरी की पूरी तरह वो गलत है। ठीक है, स्ट्रांगली बोल रहे हैं you have got the facts wrong, mean जो तुम फैक्ट्स बता रहे हो, असलियत बता रहे हो कि क्या-क्या हुआ या क्या-क्या किया गया या किस किस ने किया या जो भी हुआ वो पूरी तरह गलत है। मी जो फैक्ट्स तुम बता रहे हो, you have got the facts wrong, मी जो फैक्ट्स तुम बता रहे हो सभी वो गलत हैं। ठीक है, आई बात समझ में? उसके बाद है you haven't got the facts. You haven't got the facts का मतलब क्या होता है कि तुम्हें यार असलियत ही नहीं पता, तुम जो बोल रहे हो तुम तो ऐसे ही तुक्का लगा रहे हो, तुम जो बोल रहे हो बिल्कुल सही नहीं है, mean that's not entirely true. जब बोल रहे हो whatever you are saying, whatever you are saying is wrong because you haven't got the fact, mean तुम जो बोल रहे हो बिल्कुल सही नहीं है क्योंकि तुम्हें असलियत पता ही नहीं है, you haven't got the facts. उसके बाद है I don't think you have got your facts straight, मुझे नहीं लगता कि तुम जो बोल रहे हैं, तुम जो फैक्ट्स बता रहे हो बिल्कुल वो स्ट्रेट है, मीन्स वो बिल्कुल सही है।
सो, देखो मतलब सभी सेंटेंसेस का एक जैसा ही, आपने सिर्फ वो वाले सेंटेंसेस को चूज कर लेना, लर्न करना जो आपको ज्यादा अच्छे लगते हैं। उसके बाद है नेक्स्ट सेंटेंस हमारा, you don't know what you are talking about. भाई साहब तुम्हें तो यही नहीं मालूम कि तुम बोल क्या रहे हो। ठीक है, जब कोई पर्सन बोल रहा है और हमें लगता है यार ये क्या बोल क्या रहा है ये, तब हम बोलेंगे उसको थोड़ा सा महसूस कराने के लिए, एम्बेरस फील कराने के लिए या उसको सही करने के लिए कि you don't know what you are talking about, तुम्हें तो यही नहीं मालूम कि तुम बात क्या कर रहे हो, किस चीज़ की बात कर रहे हो। उसके बाद है you don't know the first thing about it. First thing, know the first thing about it mean जरा सा भी नहीं पता तुम्हें, तो जो तुम बोल रहे हो उसका जरा सा भी नहीं मालूम, एबीसी भी नहीं पता, तुम तो और बता रहे हो कि ये हुआ वो हुआ। ठीक है, you don't know the first thing about it mean तुम्हें इसके बारे में जरा सा भी नहीं मालूम। आई बात समझ में? उसके बाद है हमारा दैट्स नॉट द केस. नहीं ऐसा नहीं है यार, इसका मतलब होता है दैट्स नॉट द केस, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। और इसकी जगह पर और क्या यूज कर सकते हो, you are putting a spin on the facts. Putting a spin means तुम जो असलियत है, जो फैक्ट्स है, उसे तोड़ मरोड़ रहे हो तुम, मीन्स बात का बतंगड़ बना रहे हो तुम। You are putting a spin on the facts, इसका मतलब ये हो गया। दैट्स अ लाई, बड़ा सिंपल सा है कि यार ये नहीं, ये तो झूठ है भाई साहब, ये तो झूठ है, ये ऐसा नहीं है। उसकी जगह पर और क्या यूज कर सकते हैं हम, you are lying through your teeth means तुम अपनी जुबान से पूरी तरह झूठ बोल रहे हो। हाँ चलो इतना हम स्ट्रेटली हम किसी को नहीं बोलेंगे, जे आ, अगर हम ये वाला सेंटेंस बोलेंगे तो हम उस पर्सन को डायरेक्टली बोल रहे हैं कि तुम तो यार गलत हो। So you are lying through your teeth, अब तभी बोलना जब आप थोड़ा सा गुस्से में हो, पर हाँ जब हम गुस्से में होते हैं तो हमें मालूम नहीं पड़ता कि हम बोल क्या रहे हैं। बट ये वाला जो सेंटेंस है बिल्कुल डायरेक्टली आप किसी को ब्लेम करते हैं कि तुम तो बिल्कुल झूठ बोल रहे हो। ठीक है, नॉनसेंस। नॉनसेंस कहने का मतलब यही है कि आप सामने वाले की बात से सहमत नहीं हो। बेलोनी, बेलोनी क्या है? बेलोनी एक डिफरेंट वे है कहने का जिसका मतलब होता है इंग्लिश में नॉनसेंस। ठीक है, उसके बाद है that's a bunch of baloney. Bunch of baloney means ये तो झूठों की एक बंच है, मीन्स झूठ की दुकान हो तुम तो। बंच ऑफ बेलोनी को हम बोल सकते हैं झूठ की दुकान। उसके बाद है हमारा लास्ट सेंटेंस, यही था हमारा that's a bunch of baloney. So ये वाले जो सारे सेंटेंस आप देख रहे हैं, मुझे मालूम है आप देख रहे हो या इतने ज़्यादा, पर कोई बात नहीं, एक बार आपने ध्यान से सुन लिया, मैंने आपको बता भी दिया कि कैसी कि इन सभी का मतलब क्या है, कौन कौन सी सिचुएशन में हम कौन कौन सा सेंटेंस बोल सकते हैं, और आप काम रहा आप आपके पर, आपने क्या करना है, आपने देखना है कि कौन सा सेंटेंस आपके लिए ज़्यादा बेटर है। मीन्स कौन से सेंटेंस को याद रखना आपके लिए ज़्यादा ठीक है। और ये वाले सेंटेंस आप तब बोल सकते हो जब सिचुएशन क्या हो कि सामने वाले पर्सन को आपने बताना है कि आप उसके साथ सहमत नहीं हो, या वो वाला जो बंदा है उसे समझ नहीं है असलियत की, उसे सच्चाई का मालूम नहीं है, या आप उसको सही करना चाहते हो कि तुम जो बोल रहे हो वो गलत नहीं है, सही बल्कि तो यही है। ठीक है, सो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने बात किया पूरी डिटेल में जब हम किसी के साथ अग्री नहीं करते। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने जो लिंक दिए गए हैं जो आपको अभी स्क्रीन पर शो हो रहे हैं, तो आप इस लिंक पर क्लिक करके हमसे बात कर सकते हो। ईमेल, यूट्यूब, Facebook और Telegram के जरिए हमसे जुड़ सकते हो। और हाँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे अपना जो सवाल है वो भी पूछ सकते हो। So thank you so much for watching, subscribing, liking and sharing our channel VIDYA ENGLISH CLASSES.